हाई फ्रेंट्स मेरा नाम है प्रतिभा और आप सब का स्वागत है प्रैट्स किचन में दोस्तों आज मैं बना रही हूँ जटपट से बनने वाला सालेड जटपट से बनतो जाता है लेकिन टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है अपने किचन में आप इसको जटपट से बना सकते हैं कभी भी पांच मिनुट के अंदर यह तयार हो जाता है और ये एक must-try स्यलेड है तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं दोस्तों दोस्तों इसको बनाने के लिए मैंने खीरा ले लिया है दो खीरे लिये हैं मैनरे यहां पर मैंने चो सब्सक्रानी की प्यास करेंगे,ंतौड काते मीडियम साईज़ की जिसको चिल के उसका मैसे यहाट पॉर्षन आसे निकाल लिया है निकालने के बाद प्यास को स्लाईस कर लेंगे,। पत्ली और लम्बे स्लाईस के भी कर लेंगे उस तरीके से। lavender कटज साई़ीक Прैnot प्यास को काटने के बाद दोस्तों इसको मैं हाथ से अलग कर ले रही हूँ ताकि प्यास जो है वो अलग-अलग हो और कभी-कभी मुझ में आये तो वो ज्यादा अच्छी लगेगी इसको भी अब हम खीरे के ऊपर डाल लेंगे दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर भी डाल सकते हैं चेरी टोमेटोज और अच्छे लगेंगे दो टुकडों में काट के आप उसको इस सालड में डाल सकते हैं मैंने सिर्फ खीरा और प्यास डाला है साथ के साथ मैंने क्रंच के लिए इसमें एक चौथाई कप मूंग फली का दाल दिया है यहाँ पर मैं ड्रेसिंग बना रही हूं इसकी जिसके लिए मैंने एक कप टंगी हुई दही ले ली है जिसमें मैंने दो लेसन की कलियां कूट के ऐसे एड़ कर दी है लेसन आप बहुत ज्यादा नहीं डाले नहीं तो हमारा जो सालड है वो कड़वा हो जाए नमक डाल दिया है मैंने एक चोटा चमाज काले मिर्च का पाऊडर ढला है एक चोटा चमाज और ओलिव ऑल डाल रही हूँ मैं अच्छा फ्लफ आता है काफी light हो जाता है हमारा salad इसके लिए मैं यहाँ पर दो बड़े चमच olive oil का डाल रही हूँ अब हम अपनी dressing को अच्छे से mix कर लेंगे सारी चीजों को अच्छे से दही के अंदर mix कर लेंगे हम दोस्तों और अगर आप चाहें तो इस dressing को advance में भी बना करके फ्रिज में रख सकते हैं dressing हमारी अच्छे से mix हो गई है इसको अब हम अपने salad के उपर पोर कर लेंगे और पोर करने के बाद इसको अच्छे से mix कर लेंगे दोस्तों salad को आप enjoy कर सकते हैं ज्यादा time नहीं लगता है पांच मिनिट में हमारा जो salad है वो बन के तयार हो जाता है आप अगर weight loss कर रहे हैं तो ये salad आपके लिए बहुत ही healthy है weight loss में भी help करेगा और nutrition भी पूरा देगा आप चाहें तो इसको as a full meal खा सकते हैं चाहें तो side dish की तरह यूज़ कर सकते हैं इसको बनाएं और मुझे बताएं ये recipe आपको कैसी लगी अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो like, comment, share और subscribe करना बिल्कुल न भूले फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ Prats Kitchen में